तो बचो अगर आप किसी भी नंबर को 0 से 8 करते हैं तो आपका नंबर क्या होगा, as it is, वहीं आएगा, दीख, इस 2 में आप 0 को add करेगे तो देखें कितना आपका वही नंबर आजाएगा, छिप, और ये 6 तो यहां पराष्य करतेंगे, 62, okay तो आप किसी भी नंबर में आगर 0 minus करते हैं तो आपका क्या होगा? कई नमबर आगा क्योंकि 0 कोई भी नमबर नहीं है इसलिए जब आप 0 माइनस करेंगे तो उसे नमबर आजाएगा आपका तो यहाँ पे आपका से यही नमबर आजाएगा ठीक है? सबोस्ट रेट अगर आप इसी भी नमबर को यहाँ पे आपका सी नमबर लगीजिए 345 345 345 प्लस 1 जब आप इसको एट करेंगे तो आप इसके लिए यहाँ पर आप लिख लीजे लिखे 345 प्लस 1 345 प्लस 1 एट करेंगे इसमे तो 5 प्लस 1 किता हुआ 6 आप राइट करतेंगे आपे 6 आप यहाँ पे कितना हुआ? 4 as it is, ऐसे लिखेंगे और 3 as it is लिखेंगे तो यहाँ पे कितना हुआँ रहेगा? 345 प्लस 1 एट किया? 6 345 6 यहाँ आपका? As it is तो दीखें, A, B, C इसी तरी के से आपको question number first में, fill in the box में, यह आपको fill करना है ओके शुड़ें Student C, question number second, addition तो इसमें आपको क्या करना है? add करना है तो दीखें, 2 डिखेंगे हैं 1s, 10s तो आप दीखें, आपको इसमें add करना है तो दीखें, 0 ब्लस 0 को add कितना है? 0 आपको as it is, as it is फिर 3 प्लस 4 जब आप 3 को और 4 को add करेंगे तो कितना हैगा? 7, okay? तो यहां बड़ा प्राइट करतेंगे 7, यह आपका answer आगिया ठीक है? फिर आप इसी तरीके से 1s में पहले आप add करें तो 4 और 2 को add करेंगे तो कितना हैगा? 4 प्लस 2, 6 तो आप 3 प्लस 2, तो आप 3 और 2 को करेंगे तो कितना हैगा? 5, okay? यह देखेंगे इसी तरीके से आपके 3 डिजिट के होंगे जैसे यह रिखागा, तो 1st is 100 यहां जोनेंगे, तो आपको उसी तरीके से add करेंगे, ठीक है? तो question number first second आपके सेव ऐसे ही होंगे, तो आपको question number first, second, third chapter number second के आपको complete करने I hope you are understood If you have any queries, then ask me Thank you, classwork